बार भगवान होते हैं भगवान, उनमें मीटिंग चल रही होती है। क्या चल रही होती है? मीटिंग।
मीटिंग। सर ये परमिला बहुत हंसती है।
मीटिंग चल रही होती है और मीटिंग में ये डिसाइड होता है कि भाई जो इतनी शक्तियाँ हैं हमारे पास, इनको कहाँ रखा जाए। सुन रहे हो कि जो इतनी शक्ति, अपार शक्तियाँ हैं, उनको कहाँ रखा जाए। उसमें भगवान बुद्ध भी होते हैं, ठीक है, और भगवान भी होते हैं, जो भी होते हों। तो ये डिसाइड होता है कि इनको कहाँ रखा जाए। तो सोचते हैं कि चलो एक काम करते हैं, इसको समुद्र के नीचे रखाते हैं। तो फिर देखते हैं कि यार ऐसा आगे वाला ज़माना इतना टेक्नोलॉजी वाला होगा कि ये समुद्र के अंदर भी घुस जाएँगे और निकाल लाएँगे शक्ति, यूज़ कर लेंगे। फिर एक ने बताया कि एक काम करो, इसको धरती के नीचे गाड़ दो बिल्कुल। तो फिर से डिसाइड हुआ कि आगे आने वाला ज़माना जो है वो इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी वाला होगा। देखो कितनी बड़ी बड़ी जेसीबी आ गई हैं, अगर शक्ति गड़ी होती तो उखाड़ लेते जेसीबी से। तो डिसाइड हुआ कि आगे जो ज़माना आएगा वो इतना ज़्यादा ऐसे ऐसे लोग होंगे, ऐसी ऐसी मशीन बनाएँगे, वो ज़मीन से खोद लेंगे। फिर कहा कि आसमान के ऊपर चाँद में रखा, वहाँ कोई नहीं जाता। फिर डिसाइड हुआ कि चाँद पे भी चले जाएँगे ये, इतने दुष्ट लोग हैं, और शक्ति ले आएँगे। बड़ी आफत, क्या किया जाए। बहुत सोचने विचारने के बाद डिसाइड किया। किसकी बात डिसाइड की? भगवान बुद्ध की। जो बुद्ध जी थे उनकी बात फाइनल हुई कि इन शक्तियों को क्या किया जाए, हर एक व्यक्ति के अंदर डाल दिया जाए। इन शक्तियों को हर एक आदमी के अंदर डाल दिया जाए, क्योंकि आज का जो इंसान है पूरी दुनिया घूमता है, ऊपर आसमान में चला जाएगा, ज़मीन में चला जाएगा, लेकिन हम अपने अंदर नहीं जाएगा, अपने अंदर नहीं झांकेगा। समझ रहे हैं? यन मतलब मेडिटेशन, मतलब जो हम प्रार्थना करते हैं। अगर हम मंदिर जाते हैं तो क्या करते हैं वहाँ पर? मस्जिद जाते हैं तो वो लोग क्या करते हैं? प्रार्थना। गिरजाघर जाते हैं तो वहाँ प्रार्थना, और गुरुद्वारा जाते हैं तो वहाँ प्रार्थना। हर जगह प्रार्थना ही तो होती है। और प्रार्थना में हम क्या करते हैं? आंख बंद करते हैं। जो चीज़ें हमें चाहिए होती है वो हम सोचते हैं कि हे प्रकृति, हे ईश्वर, मुझे अच्छा इंसान बनाओ, मैं अच्छे से पढ़ाई करूं, मैं अपने पूरे घर को अच्छे से खुश रखूं, मैं खूब पैसा कमाऊं, मेरे पास ये गाड़ी हो, मेरे पास एक अच्छा सा घर हो, जो लोग मेरे पास मदद करने आए मैं उन्हें खूब मदद करूं। यही तो सोचते हो।
Yes sir.
तो ये प्रार्थना क्या कहा भगवान बुद्ध ने कि हर एक इंसान के अंदर शक्तियाँ छुपा दो। जो भी व्यक्ति अपने को ध्यान से बैठेगा और अपने अंदर झांकेगा और अपने अंदर प्रार्थना करेगा, उसको वो शक्तियाँ मिलती चली जाएंगी, उसका दिमाग तेज होता चला जाएगा, उसको वो सारी चीज़ें मिलती चली जाएंगी। तो वो सारी चीज़ें आज हमें किसी मंदिर में ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी मस्जिद में ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, हमें किसी गिरजाघर में ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। हमें कहाँ ढूंढने की ज़रूरत है शक्तियाँ? अनामिका, अपने अंदर। आप जहाँ बैठ जाओ वहाँ उन शक्तियों को हासिल कर सकते हो। लेकिन समस्या क्या है, हमारा दिमाग यहाँ वहाँ दुनिया भर में चल रहा होता है, लेकिन हम शांत बैठ के कभी ये नहीं सोचते हैं कि हमें क्या चाहिए लाइफ में, हमारी कमजोरी क्या है, हमको किस तरह से पढ़ाई करनी है, किस तरह से हमको अच्छे तरीके से रहना है। जिस दिन से हम घर पे बैठ के रोज़ प्रार्थना करने लगेंगे, एक घंटा, आधा घंटा, पंद्रह मिनट बैठ के रोज़, तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। भगवान बुद्ध ने यही कहा है कि हर जगह, हर जगह, हर चीज़ जो प्रकृति की जो शक्तियाँ हैं वो हर जगह मौजूद हैं, आपके अंदर मौजूद हैं, लेकिन उनको खोजना आपको ही है। तो यही, ये कहानी यहीं पर ख़त्म हुई कि हर एक व्यक्ति के अंदर शक्तियाँ हैं।